अब अर्विंद केजरिवाल जी भी आ गए खुद की तुल्ला आजकल भगवान से करते हैं इश्वर से करते हैं लेकिन आधुनिक युग का ब्रश्टाचारी कंस कोई है कंस आप समझ गए ना आधुनिक युग का ब्रश्टाचारी कंस कोई है तो वो अर्विंद केजरिवाल ही है इनी के इशारे पे सारी कट पुतलिया इनकी तिजोरी भ्रश्टाचार के रुपई से भर रही है और अर्विंद केजरिवाल जी आपको शरम आनी चाहिए आप अपने ब्रश्टाचारी मंत्रियों की तुल्ला वीर भगत सिंह जी से करते हैं जिन्होंने देश के लिए अपनी जान दे दी है और आप लोगोंने ब्रश्टाचार करकरके जनता की जान में आफकी हुई है और दोनों की तुल्ला करते हैं अब और उसके बाद इनका भी एक ट्वीट आया है विजित्र ट्वीट है पता नहीं कौन आजकल कामिशन पे इनको सला देता है जेल की सलाके और फासी का फंदा भगत सिंग के बुलंद इरादों को डिगा नहीं पाए अच्छा अरविंद के जिरिवाज जी यह तो भारत का कानून भ्रष्टाचार के लिए फासी की सजा नहीं देता है अगर देता होता तो कितने फंदे होते देखिया आप यह आपकारी नीती का भ्रष्टाचार पहला फंदा हवाला का भ्रष्टाचार दूसरा फासी का फंदा लो फ्लोड डी टी सी बस कैम एक और फासी का फंदा होता वक्ष की जमीन भी आप बेच के वहाँ भी घोटाला करते हैं कट्टर बैमान अर्विन केजिवाल एक और फाजी का फंदा बच्चों के क्लासरूम बनाने में भी आप भरश्टाचार करते हैं ये भी एक फंदा टॉयलेट्स को क्लासरूम समझ लेते हैं ये स्पष्ट कर देता है कि अर्विन्द केजिवाल बहुत घबराएं और डरे हुएं और डर की ही वज़ा है जो महापुरुश रहे हैं जो पूजनिये हैं जो आदर्श हैं हमारे देश के लिए उनका नाम भी इतने हलके तरीके से इस्तमाल करते हैं और वो भी कटर भैमानों के लिए ब्रश्टाचारियों के लिए